नमस्कार मित्रों, UNIFOXLIVE परिवार में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, आज सप्ताह का पहला दिन, कहीं पर संडे के बीत जाने का दुख होता है तो कहीं पर सप्ताह की शुरुआत की खुशी, और उसी खुशी के साथ, उसी जोश के साथ मंडे को यानी सोमवार को हम सभी लोग एक साथ यहाँ पर आए हैं current affairs के लिए। जैसा कि मैं हर बार बोलता हूं और इस बार भी मैं उन चीज़ों को बताऊंगा कि मॉर्निंग में जो 10 टू 11 का हमारा सेशन होता है वो बेसिकली तीन चीज़ों से मिलकर के होता है। पहला होता है हमारा current affairs सेशन, दूसरा होता है quiz सेशन और तीसरा होता है static gk सेशन। और जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि मंडे को हमेशा हमारा current affairs का सेशन रहता है, तो आज हम लोग 10, 11 और 12th ऑफ सितंबर के current affairs को लेकर के आए हैं। तो इस सेशन को शुरू करने से पहले आप में से जितने भी लोग इस सेशन की शुरुआत कर रहे हैं, जितने भी लोग इस सेशन में आ रहे हैं, जल्दी जल्दी जुड़ जाइए ताकि आप सभी लोगों को इस सेशन में पूरी चीज़ें मिल सकें। तो जितना मैं देख पा रहा हूँ स्क्रीन पर, कोमल, आरती, एकता, वर्षा, रूपा, शालू, प्रिया, मुकेश, जया, ज्योति, अर्चना, ममता, पार्थ, मनु, ज्योति, रामलखन, लगभग सभी लोग यहाँ पर जुड़ते जा रहे हैं। तो जल्दी जल्दी आप लोग जुड़ जाइए। तो very good morning to all of you. I hope आप लोगों ने प्रीवियस सेशन में जो quiz थे, जो static gk था, जो current affairs था, उनको याद कर लिया होगा, उनको रिवाइज कर लिया होगा। अगर एक बात और बताई जाए तो आपको पता होगा जो रिसेंटली गवर्नमेंट जॉब्स हैं उनको लेकर के कई सारे अपडेशंस आ रहे हैं। तो निश्चित रूप से जो भी अपडेशंस अभी सामने आएंगे सारी चीज़ें, तो वो हम लोग अपने इस चैनल के माध्यम से आप तक सारी चीज़ों को पहुंचाएंगे। आपके लिए कल एक सरप्राइज quiz लेकर के हम लोगों का आने का विचार था, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स हो जाने के कारण कल हम लोगों का सेशन लाइव नहीं हो पाया, इस कारण से वो चीज़ें रह गई। और खैर वो सरप्राइज था, आप लोगों तक उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं थी तो शायद आपको उसकी जानकारी भी नहीं होगी। तो आई होप आप लोग आ चुके हैं। और जैसा कि ज्योति ने लिखा है, आप देख पा रहे हैं कि हिंदी दिवस की आप सभी को भी हार्दिक शुभकामनाएं। अगर हिंदी की बात करेंगे तो निश्चित रूप से हिंदी एक भाषा नहीं बल्कि कई भाषाओं का समूह, या कहा जाए कई भाषाओं को साथ में रहने वाली, लेने वाली एक ऐसी भाषा जिसमें अन्य कई सारी भाषाओं के कई सारे शब्दों का एक उचित समावेश है। एक संगम, संगम जैसे आप जानते होंगे ये शब्द होता है जिसमें कई सारी चीज़ें मिल जाती हैं और मिलने के बाद किसी भी एक चीज़ का इंडिविजुअल कोई अस्तित्व नहीं रहता। आपने सुना होगा, जैसे हम बात करें प्रयागराज की, तो प्रयागराज में भी एक संगम है जहां पर कहा जाता है गंगा, यमुना और सरस्वती नदियां, इन तीनों नदियों का मिलने से बनता है।
आप में से कई लोगों के मन में यह भी आ रहा होगा कि सरस्वती नदी तो लुप्त हो चुकी है, लेकिन निश्चित रूप से गंगा और यमुना नदियाँ मिल करके और आगे बढ़ती हैं। तो उसी प्रकार से इस हिंदी भाषा को भी हम संगम कह सकते हैं, जिसमें अन्य कई सारे भाषाओं के शब्दों को समाहित किया गया और इस भाषा को एक नया रूप दिया गया। अगर शुद्ध भाषा की बात की जाए तो वो देवनागरी लिपि होती है। अगर उसके इसकी ओरिजिन की बात की जाए, इसकी मातृभाषा की बात की जाए, इसकी ओरिजिनेटेड भाषा की बात की जाए तो वो संस्कृत से संबंधित है। कई बार ऐसा लगता है कि संस्कृत से केवल हिंदी ही भाषा निकली है, लेकिन वास्तव में अगर आप हमारे देश की अन्य भाषाओं को ध्यान से देखेंगे तो हिंदी से भी ज़्यादा अन्य कई सारी भाषाएँ हैं जो संस्कृत के बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। उदाहरण के लिए आप ले सकते हैं तमिल को। अगर तमिल की बात की जाए तो कहा जाता है हिंदी से सब, सॉरी, संस्कृत से सबसे अधिक समानांतर या सबसे अधिक निकट कोई भाषा है तो वो तमिल है। और तमिल लोगों को इस बात को लेकर के बहुत गर्व है। उनका कहना है अगर संस्कृत सबसे पुरानी भाषा है तो उसके बाद उदय होने वाली भाषा तमिल भाषा रही होगी। खैर, चीज़ें जैसी भी होंगी हमारे सामने आएंगी, सारी चीज़ें हम लोग देखते हुए चलेंगे। निश्चित रूप से जब दिनों की बात आएगी तो इस पर भी हम लोग डिटेल में बात करेंगे, सारी चीज़ें देखते हुए चलेंगे। तो इसके साथ मुझे लगता है कि हमारे परिवार के सदस्य जुड़ चुके हैं, तो आज हम लोगों को इन सारी चीज़ों को देखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। अगर हम नए मेंबर्स की बात करेंगे तो अभिषेक, प्रिया, ईशा, देवेश, तस्नीम, श्वेता, मीनाक्षी, लगभग सभी लोग जुड़ गए हैं। तो हम लोगों को अब आगे बढ़ जाना चाहिए। क्या लगता है current affairs स्टार्ट किया जाए अपने? जी हाँ, अगर हम current affairs और समसामयिकी की बात करेंगे तो अब हम लोग अपने इस current affairs और समसामयिकी को प्रारंभ करने वाले हैं। लेकिन प्रारंभ करने से पहले आज के ट्रेंड में एक छोटा सा बदलाव, बदलाव कहीं ना कहीं आपके लिए अच्छा भी होगा, बदलाव कहीं ना कहीं मेरे लिए भी अच्छा होगा। कहा जाता है कि चेंजिंग ही हमारे इस लाइफ को आगे बढ़ाती है। जो बदलाव हैं, जो परिवर्तन है, वही हमारे इस जीवन को आगे बढ़ाने का कार्य करते हैं। तो अब बदलाव कैसे आगे बढ़ाते हैं इसको भी ध्यान से समझिए। आपने देखा कि पहले हम लोग क्या करते थे, समसामयिकी या current affairs की कोई एक न्यूज़ होती थी और उस न्यूज़ के बाद हम उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन को पूछते थे। आज थोड़ा सा बदलाव, पहले हम प्रश्न को पूछेंगे, प्रश्न का आंसर आप में से जितने लोगों को आता होगा वो देंगे, नहीं आता होगा कोई बात नहीं, और फिर उसके बाद उससे संबंधित न्यूज़ क्या थी उसको लेकर के आ गया है। प्रश्न को आपके सुविधा के लिए सामान्य रखा गया है, उस न्यूज़ तक अप्रोच करने वाला रखा गया है। आई होप, मुझे ये आशा है कि निश्चित रूप से आप उन प्रश्नों का सही से उत्तर देंगे और आज हो सकता है कि उत्तर देने में कुछ विविधताएं भी नजर आएं। आपने देखा होगा पहले क्या होता था कि जैसे ही मैंने न्यूज़ बता दी तो आंसर लगभग सभी का सेम आता था, अधिकतर लोगों का। अब थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ सकता है। खैर, दिमाग तो आप पहले भी लगाते थे, चीज़ें आप पहले भी समझते थे, तो उनके साथ आज के हम इस सेशन को, इस कार्यक्रम को प्रारंभ करते हुए हम पहले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है अब आपके सामने आने वाला है। पहला क्वेश्चन देख लीजिए।
क्वेश्चन है e Gopala app is related to which scheme of Indian government. E Gopala जो मोबाइल ऐप है वो बेसिकली भारत सरकार की किस योजना से संबंधित है? यहां पर चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन क्या है देख लीजिए, प्रधानमंत्री पेयजल योजना, प्रधानमंत्री गौ सेवा योजना, प्रधानमंत्री हेल्थ केयर योजना और प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं ए बी सी डी, और जितना मैं देख पा रहा हूं कुछ लोगों का आंसर बी आ रहा है, कुछ लोगों का आंसर डी आ रहा है, यानी लोगों को कंफ्यूजन है ऑप्शन बी और ऑप्शन डी में। तो जी हाँ, प्रधानमंत्री गौ सेवा योजना आप में से जितने लोगों ने आंसर दिया, मैं उनसे कहना चाहूंगा कि उनसे उनका ये आंसर सही नहीं है। सही आंसर है ऑप्शन डी, यानी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। निश्चित रूप से यहां पर आपके कंफ्यूजन को क्लियर देख पाए हम कि ई गोपाला ऐप, निश्चित रूप से गोपाल अगर बात करेंगे तो ये भगवान कृष्ण का दूसरा नाम था। अगर भगवान कृष्ण की बात करेंगे तो वो एक ग्वाले थे, या कहा जाए ग्वाले परिवार में उनका पालन पोषण हुआ, गाय चराने ले जाते थे। तो निश्चित रूप से ऐसा लगता है कि ई गोपाला ऐप गौ सेवा से संबंधित होगा। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि option D is the right answer. Devesh, आप पिछले दो सेशन से गायब थे, आप आज उपस्थित हैं, बहुत खुशी की बात है और मैं उम्मीद करता हूं कि आगे आने वाले समय में भी आप कंटिन्यू करते रहेंगे। ठीक है, तो option D is the right answer. अब इससे संबंधित खबर क्या है, इससे संबंधित न्यूज क्या है, अब वो देखिए। तो बेसिकली यहां पर बात आती है प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। अब मत्स्य संपदा योजना जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं, निश्चित रूप से मछली पालन से संबंधित है। अब मछली पालन से संबंधित क्यों है या इसकी आवश्यकता क्यों है, तो कहा जाता है कि मछली, अगर हम बात करेंगे फिश की, तो हमारे यहाँ जो फूड प्रोडक्शन होता है उसमें एक अहम भूमिका निभाता है, एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसीलिए इसे कहा जाता है कि ये फूड के लिए, ये फूड सोर्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स भी है। अब दूसरी बात, आप लोगों को पता होगा कि जब फिश इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी कारण से लाया गया था ऑपरेशन ब्लू, आपको पता होगा, या ब्लू रिवॉल्यूशन जिसको कहते हैं, नीली क्रांति जिसको कहते हैं। और इसी को आगे बढ़ाते हुए जो फार्मर्स हैं, जो लोग फिश कल्टीवेशन करते हैं, मछली पालन करते हैं, उनके लिए ई गोपाला ऐप को लाया गया ताकि उन लोगों को मार्केट के बारे में पता चल सके, उन लोगों को सीधे कहाँ बेचना है इसके बारे में पता चल सके, और जो बायर्स और सेलर्स हैं उनके बीच में कनेक्शन स्टैब्लिश हो सके, संबंध स्थापित हो सके। इसके बाद इसमें सबसे नीचे वाली लाइन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां पर देख लीजिए, कहा जाता है कि fish food bank at Sitamarhi. आप अगर सीतामढ़ी की बात करेंगे तो बेसिकली फिश फूड बैंक वहां पर बनाया जाएगा। एक्वेटिक डिजीज लैब किशनगंज, तो किशनगंज में एक्वेटिक डिजीज लैब और fish on wheels at Patna, ये तीन जगह है और तीनों जगह में अलग अलग चीजें बनाई गई। पहला फिश फूड फूड बैंक, दूसरा है एक्वेटिक डिजीज लैब और तीसरा है fish on wheels. I hope आप लोगों ने इस न्यूज़ को समझ लिया होगा, इन न्यूज़ को आपने सही से जान लिया होगा। जो सबसे आखिरी वाली लाइन है कि सीतामढ़ी में क्या है, किशनगंज में क्या है या पटना में किन किन चीज़ों को इस्टेब्लिश किया जाएगा, इसको समझते हुए हम लोग आगे बढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर बढ़ने से पहले आप लोग ध्यान दीजिए, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना का पूरा नाम ध्यान रखिएगा, P M M S Y. Clear? जी हाँ, बिल्कुल सही कहा, ये पहले गुजरात में ज़्यादा थी, अब तमिलनाडु में इसका प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है। तमिलनाडु में कई सारी चीज़ें आती हैं, एक तो कोस्टल एरिया बहुत ज़्यादा है, दूसरी बात वहाँ के लोग फिश को बहुत ज़्यादा कंज्यूम भी करते हैं, तो निश्चित रूप से यही चीज़ें हैं। ठीक है देवेश जी, हमने आपके इस कमेंट को पढ़ लिया है, निश्चित रूप से मैं आगे भी ध्यान रखूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन क्या कहता है इसको ध्यान से देखिए। क्वेश्चन है basically name of the conclave organised by the education ministry on new education policy. नई शिक्षा नीति पर शिक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित कॉन्क्लेव का नाम क्या है? चार ऑप्शन है आपके सामने। पहला है शिक्षा पर्व, दूसरा है शिक्षक पर्व, दूसरा ध्यान रखिएगा शिक्षक पर्व है, शिक्षा पर्व नहीं है। तीसरा है गुरु पर्व और चौथा है गुरु शिष्य पर्व। आपके सामने चारों आ चुके हैं। तो नई शिक्षा नीति पर गुरु शिष्य पर्व, गुरु पर्व, शिक्षक पर्व और शिक्षा पर्व, ऐसे चार ऑप्शन हैं। और जितना मैं देख पा रहा हूं अधिकतर लोगों को ऑप्शन या तो ए आ रहा है या डी आ रहा है। तो मैं बताना चाहूंगा आप में से जितने लोगों ने ऑप्शन ए कहा है, ए मतलब शिक्षा पर्व, उनको मैं कहना चाहूंगा कि आप लोगों का आंसर बिल्कुल सही है। शिक्षा पर्व यानी option A is the right answer. गलती हो गई है, आप लोगों ने गुरु शिष्य पर्व या ऑप्शन डी को टाइप किया है, तो चलिए कोई बात नहीं। हिंदी में एक टाइपिंग मिस्टेक है, जैसे कि मैं देख पा रहा हूं यहां पर शिक्षक पर्व होना चाहिए, इंग्लिश में सही लिखा हुआ है, हिंदी में गलत लिखा हुआ है, तो याद रखिएगा शिक्षक पर्व होना चाहिए था, लेकिन option A is the right answer यानी शिक्षा पर्व। क्लियर? आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अब इससे संबंधित न्यूज क्या है वो आपके सामने आने वाला है। न्यूज है बेसिकली शिक्षा पर, आप देख सकते हैं कहा जाता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने दो दिन का कॉन्क्लेव रखा था, दो दिन का एक सम्मेलन रखा था, जिसमें जो मेन बात थी, मुख्य बात थी, कहा जाता है 21वीं सदी के जो स्कूल एजुकेशन है, स्कूली शिक्षा है, उनको लेकर के एक कॉन्क्लेव रखी गई थी। लेकिन अगर हम शिक्षक पर्व की बात, शिक्षक पर्व की बात करेंगे तो बेसिकली ये जो शिक्षक पर्व है ये 8 से 25 सितंबर के बीच में मनाया जाता है। क्लियर?
आप लोगों को हम प्रीवियसली फिर से उस क्वेश्चन में ले जा रहे हैं, एक बार प्रीवियस क्वेश्चन में चलिए, उस क्वेश्चन को एक बार फिर से देख लीजिए। क्वेश्चन है नई शिक्षा नीति पर शिक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित कॉन्क्लेव का नाम। तो बेसिकली इसमें जो आंसर है वो ऑप्शन बी है, शिक्षक पर्व है। मैंने थोड़ा सा गलत देख लिया था, शिक्षक पर्व है, तो याद रखिएगा option B is the right answer. और ऑप्शन बी में हिंदी में टाइपिंग मिस्टेक हुई है, इसको शिक्षक पर्व के नाम से जाना जाएगा। तो मैं यहां पर लिखे देता हूं ताकि आप लोग भी इसको पढ़ सकें, समझ सकें। इसीलिए मैं इस क्वेश्चन पर फिर से आया ताकि आप लोग इसको फिर से देख सकें। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे, ऑप्शन बी यानी शिक्षक पर्व is the right answer, option B. Clear. अब इसके बाद हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है आपके सामने आने वाला है, क्वेश्चन को लेकर के आइए UNIFOX टीम जी। इस क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन है मृत्यु दर को कहा जाता है। अब मृत्यु दर को क्या कहा जाता है, यहां पर चार ऑप्शन है। पहला है नेटलिटी रेट, दूसरा है मॉर्टेलिटी रेट, तीसरा, तीसरा है ग्रोथ रेट जिसे हम विकास दर कह रहे हैं, और चौथा है फाइनल रेट जिसे हम अंतिम दर कहते हैं। यहां पर चार ऑप्शन है, natality rate, mortality rate, growth rate और फाइनल रेट। देख लीजिए आप लोग इसमें से कौन सा आंसर सही है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी का बिल्कुल सही है, एक तरफ से सबका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, तो मेरी तरफ से आपके लिए एक लाइक। जैसा कि हम हमेशा प्रॉमिस करते हैं कि अगर पूरी स्क्रीन में सभी के आंसर एकदम एक बार में सही आएंगे तो उसके लिए मेरी तरफ से लाइक होगा, और अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो आप सेशन को लाइक करते हुए चलेंगे। तो बेसिकली जो मोर्टेलिटी रेट होता है उसी को कहा जाता है मृत्यु दर, यानी option B is the right answer. जी हाँ, और जो मोर्टेलिटी रेट है उसको मृत्यु दर कहा जाता है, और नेटेलिटी रेट जो ऑप्शन ए है उसको किस नाम से जानते हैं? जी हाँ, यहां पर मैं प्रिया का आंसर देख पा रहा हूं, प्रिया ने पहले ही लिख दिया है natality rate is the birth rate. जी हाँ, अगर हम पहला ऑप्शन ए की बात करेंगे वो जन्म दर है, ऑप्शन बी की बात करेंगे वो मृत्यु दर है। तो आई होप आप लोग जन्म दर और मृत्यु दर, तो नेटलिटी रेट और मॉर्टेलिटी रेट दोनों समझ चुके हैं। अब इससे संबंधित प्रश्न, इससे संबंधित न्यूज क्या है, खबर क्या है, वो आपके सामने अब आने वाली है। बेसिकली खबर देख लीजिए, कहा जाता है इंडिया चाइल्ड मॉर्टेलिटी रेट, भारत में बच्चों की मृत्यु दर। तो इससे संबंधित न्यूज आपके सामने आ रही है। अगर पहला आप देख पा रहे हैं तो लिखा है India under five mortality rate. Under five का मतलब है पांच साल से कम उम्र के बच्चे। अंडर फाइव मॉर्टेलिटी रेट जो डेथ है वो काफी कम हो गई है। काफी कम का मतलब है हम यहां पर आंकड़े देखते हैं उन्नीस सौ नब्बे से लेकर के दो हज़ार उन्नीस तक के। ध्यान से देखिए, यहां पर आपके सामने दो आंकड़े हैं, उन्नीस सौ नब्बे से और दो हज़ार उन्नीस तक के। अगर उन्नीस सौ नब्बे की बात करेंगे तो यहां पर प्रति एक हज़ार बच्चों में एक सौ छब्बीस बच्चे की मृत्यु हो जाती थी।
ध्यान से देखिए, प्रति 1000 बच्चों में 126 बच्चों की मृत्यु हो जाती थी, लेकिन आज की बात करेंगे तो आज प्रति 1000 बच्चों में, आपके सामने लिखा हुआ है स्क्रीन पर, प्रति 1000 बच्चों में 34 34 बच्चों की मृत्यु होती है। आप देख सकते हैं, अगर हम यहां पर बात करेंगे तो बेसिकली 29 सालों में लगभग हमने कितनी अच्छी ग्रोथ अचीव की है। पहले आप समझ लीजिए, प्रति 1000 में 126 बच्चे मर रहे थे और आज की डेट में प्रति 1000 में 34 चौंतीस बच्चों की मृत्यु हो जाती है। ये कौन सा रेट है? ये बेसिकली अंडर फाइव, अंडर फाइव में सबसे ज्यादा इस रेट में गंभीर मामले होते हैं वो बच्चे जो नवजात होते हैं, हाल ही में पैदा होते हैं, एकदम से जिन बच्चों की जन्म होता है उनके मृत्यु होने के चांसेस, उनकी डेथ के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। उनकी इम्यूनिटी वीक होती है, या अगर उनकी मदर ने अच्छा पोषण नहीं लिया है, वो वीक है, तो निश्चित रूप से बच्चे पर भी उसका असर पड़ता है। क्लियर? और आपको बता दें कि आज की डेट में हमारे यहाँ एक बात और ध्यान दी जाती है हेल्थ सेक्टर में कि बच्चे के जन्म के पहले सारी चीज़ें पूरे हेल्थ पैरामीटर्स को चेक कर लिया जाए कि इस समाज में एक स्वस्थ बच्चे का ही जन्म हो। किसी भी तरीके से अगर कोई बीमारी से पीड़ित बच्चे का जन्म होता है तो निश्चित रूप से माता-पिता को या इस समाज को निश्चित रूप से उसको भी साथ में लेकर के चलना होता है। तो प्रयास रहता है कि माता माँ की इतनी जांच करा ली जाए और ये सारी चीज़ें उनको पोषण दिया जाए, दवाइयाँ दी जाएं, ताकि निश्चित रूप से एक स्वस्थ बच्चे का जन्म हो सके। तो आई होप आपने यहाँ तक की चीज़ें देख ली होंगी। लेकिन अगर मॉर्टेलिटी रेट, नॉर्मल चाइल्ड की मॉर्टेलिटी की रेट की बात करेंगे तो नॉर्मल चाइल्ड की मॉर्टेलिटी रेट कितनी है तो देख लीजिए। अगर नॉर्मल बात करेंगे तो 1990 में और 2019 में यहाँ पर रेट फिर से अलग-अलग है। अभी तक आप लोगों ने बात की थी अंडर फाइव, पाँच वर्ष से कम, अब यह है सामान्य, यानी बच्चे तो हैं लेकिन सामान्य, इसमें पांच वर्ष से कम की बात नहीं है, नॉर्मल बात की गई। तो यहां पर आते हैं, अगर यहां पर बात करेंगे 89 बाई 1000 और यहां पर बात करेंगे तो यहां पर आते हैं 29 बाई 1000। ध्यान से लिख लीजिए, देख लीजिए, पहले 28 बाई 1000 है, यहाँ पर 29 नहीं है। इसको ध्यान से देखिए। कहा जाता है कि दो हज़ार, सॉरी, उन्नीस सौ नब्बे में 89 बच्चों की मृत्यु हो जाती थी अगर हम 14 साल से कम उम्र के बच्चों की बात करें, और अगर अब की बात करेंगे तो 28 बच्चों की मृत्यु हो जाती है। ठीक, अब हमारे भारत का रेट अच्छा कैसे है इसको भी ध्यान से देख लीजिए। कहा जाता है कि आप सबसे लास्ट लाइन को देखेंगे जिसमें ग्लोबल लेवल पर रेट को लिखा गया है। ग्लोबल लेवल पर रेट क्या है इसको भी देख लीजिए। ग्लोबल लेवल पर रेट मैं यहां पर लिख देता हूं 1990 और 2019 का रेट। 1990 में ग्लोबल लेवल पर अगर बच्चों की मृत्यु देखी जाए तो वो होती थी 93 पर 1000 पूरे विश्व की बात की जाए। और 2019 की बात की जाए तो आप इसको देख सकते हैं 2019 में है बेसिकली 38 बाई 1000।
क्लियर हो गई चीजें, 38 बाई 1000। तो बेसिकली आप अगर देखेंगे तो यहां पर 38 है और अगर हम अपने आप बात करेंगे तो यहां पर 34 भारत का है। तो निश्चित रूप से भारत ने जो ग्लोबल मृत्यु दर है या ग्लोबल मॉर्टेलिटी रेट है उससे भी अच्छी दर अचीव की है, यानी हमारे यहां बच्चों की मृत्यु होने की जो संख्या है वो काफी कम होती जा रही है। ठीक, What do you mean by normal age Shweta ma'am? Normal age का मतलब है कि बच्चे केवल 5 वर्ष से कम ही नहीं होते हैं। बच्चों की बात करेंगे तो बच्चों की बात हम लोग 14 साल तक करते हैं, तो कहा जाता है 14 वर्ष से कम तक के बच्चे, तो यानी पैदा होने से लेकर के 14 साल तक के बच्चों का एवरेज लिया गया और उनकी मृत्यु दर की बात की गई। तो नॉर्मल का मतलब, सामान्य का मतलब 14 वर्ष से कम, और अगर हम बात करेंगे 5 वर्ष से कम तो वो तो 5 वर्ष से कम से संबंधित है। और ये जो रेट ऊपर लिखा है वो ग्लोबल रेट है, आपकी स्क्रीन पर ऑलरेडी दिया गया है, आपके न्यूज में ऑलरेडी बताया गया है। अब यहां पर एक इंपॉर्टेंट न्यूज और थी कि ये जो डेटा था, ये डेटा किसने इकट्ठा किया, तो आप देख सकते हैं यूनिसेफ, यूनिसेफ के साथ W H A population division of UN department of economic and social affairs, और इसके साथ साथ वर्ल्ड बैंक यानी विश्व बैंक। तो इन सारे लोगों ने मिलकर के इस डेटा को बनाया है। निश्चित रूप से ये डेटा भी देश की ग्रोथ को शो करता है। अगर भारत की बात करें तो भारत के लिए पॉजिटिव न्यूज है हेल्थ सेक्टर में, क्योंकि भारत का हेल्थ सेक्टर अन्य कई देशों के मुकाबले काफी पिछड़ा हुआ माना जाता है। तो आई होप यहां तक की न्यूज आपको समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गई होंगी, चीजें समझ में आ रही है। अब अगर समझ में आ रही है तो अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब आपके सामने अगला क्वेश्चन आने वाला है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए, उस ट्रेन का नाम बताइए जो किसानों को समर्पित है। देख सकते हैं किसान गाड़ी, किसान प्रगति, किसान रेल और भूमि रेल। बताइए जल्दी से आंसर। जी हाँ, जितना मैं देख पा रहा हूं कई लोगों का आंसर ऑप्शन बी आ रहा है, कई लोगों का ऑप्शन सी आ रहा है। ऑप्शन बी कहता है किसान प्रगति और ऑप्शन सी कहता है किसान रेल। तो आई होप आप लोगों के सामने सही आंसर बताने का समय आ चुका है और आप में से जितने लोगों ने ऑप्शन सी टाइप किया था किसान रेल, मैं कहना चाहूंगा आप सभी का आंसर बिल्कुल सही है, Kisan rail is the right answer. तो ऑप्शन बी यानी Kisan rail is the right answer. Clear हो गई यहां तक की चीजें? किसान रेल ऑप्शन सी है, जी हाँ आप देख लीजिए किसान रेल ऑप्शन सी है, Kisan rail is the right answer. Clear. अब इससे संबंधित न्यूज क्या है ये देख लीजिए। जो न्यूज है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए।
इस न्यूज में चीजें क्या है, तो सबसे पहले जो हेडिंग है वो लिखा है सेकंड किसान रेल। अगर सेकंड किसान रेल है इसका मतलब फर्स्ट किसान रेल भी कभी ना कभी तो चली है। तो पहले किसान रेल चलाने का पर्पस क्या है, जब फर्स्ट किसान रेल चलाई गई थी, न्यूज में आई थी, तब भी हम लोगों ने डिस्कस किया था। कहा जाता है कि जो किसान होते हैं वो अपने सामान को, जो कच्चा आइटम है, किसी प्रकार का सामान है, उसको ट्रेन के माध्यम से एक स्थान से बहुत दूर किसी दूसरे स्थान पर ले जाएं, और अगर ट्रेन ऐसी कोई ट्रेन बनाई जाए जो किसानों के लिए ही इसी काम के लिए डेडिकेटेड हो, तो पहली बात सामान को पहुंचाने में कम समय लगेगा, लागत कम आएगी। तो लागत कम आएगी तो कच्चा आइटम जो होता है या कच्चा सामान जो होता है, जैसे सब्जी हो गया या अन्य कई सारी चीजें हो गई, तो खराब भी कम होंगे, किसानों का नुकसान भी कम होगा, तो निश्चित रूप से मुनाफा भी अधिक होगा और बाजार तक ज्यादा ताजी चीजें पहुंच पाएंगी। तो आई होप यहां तक की चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब नीचे देखिए, हम पहले नीचे फर्स्ट किसान रेल की बात करेंगे। तो फर्स्ट किसान रेल में क्या कहा गया कि फर्स्ट किसान रेल कहां से कहां तक चलाई गई थी, तो महाराष्ट्र से चलाई गई थी बिहार तक। आप देख लीजिए लिखा है देवलाली से लेकर के दानापुर चलाई गई थी। अब सेकंड किसान रेल कहां से कहां तक चलाई गई, ये जो सेकंड किसान रेल है ये साउथ इंडिया की पहली किसान रेल है। कहा जाता है कि भारत की दूसरी किसान रेल और दक्षिण भारत की पहली किसान रेल चलाई गई, ये चलाई गई है अनंतपुर, यानी आंध्र प्रदेश में अनंतपुर से लेकर के और नई दिल्ली तक इस किसान रेल को चलाया गया। तो आई होप आप लोगों को फर्स्ट किसान रेल और सेकंड किसान रेल भी क्लियर हो गया, चीजें समझ में आ गई। चलिए, तो अब यहां तक की चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो अब हम लोगों को अगली खबर की तरफ या अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। अब अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। इस क्वेश्चन में हमने जो नाम लिखा है, पहला नाम वाई एस आर संपूर्ण पोषण योजना या स्कीम। आप इस नाम को ही ध्यान दें तो शायद आप इसका आंसर बता पाएं। कहा जाता है वाई एस आर संपूर्ण पोषण योजना किस राज्य से संबंधित है? वाई एस आर संपूर्ण पोषण scheme is related to which state? आपके सामने चार ऑप्शन है, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल। देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। जितना मैं देख पा रहा हूं आप लोगों में से अधिकतर लोगों ने, या कहा जाए सभी लोगों ने आंसर बिल्कुल एक ही सा दिया है और आंसर है ऑप्शन बी आंध्र प्रदेश। अगर हम आंध्र प्रदेश की बात करेंगे, जिसमें कई लोगों ने ए बी भी लिखा है, कई लोगों ने आंध्र प्रदेश लिखा है, कई लोगों ने ऑप्शन बी लिखा है, निश्चित रूप से आप सभी लोगों का आंसर बिल्कुल सही है। अब इससे संबंधित न्यूज क्या है, समसामयिकी समाचार क्या है, इसको भी ध्यान से देख लीजिए। कहा जाता है वाईएसआर संपूर्ण पोषण योजना ये चलाए गए हैं हमारे दे, हमारे देश के आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा। अगर हम मुख्यमंत्री की बात करेंगे तो आप जो जानते हैं कि रेड्डी जी के द्वारा इसको चलाया गया। बेसिकली क्यों चलाया गया, तो इसमें दो तरीके की योजनाएं चलाई गई हैं, आप लोग देख पा रहे होंगे। पहली योजना है वाईएसआर संपूर्ण पोषण योजना और दूसरा है वाईएसआर संपूर्ण पोषण प्लस। तो जहां पर प्लस लगा हुआ है बेसिकली ये योजना है प्रेग्नेंट लेडीज से संबंधित, गर्भवती महिलाएं जिनको अभी बच्चों को जन्म देना है तो उनके पोषण का ध्यान रखा जाए ताकि उनसे एक स्वस्थ बच्चे का जन्म हो सके। और अगर वाईएसआर संपूर्ण पोषण योजना की बात करी जाए तो जो बच्चे हैं उनके पोषण से संबंधित, उनके न्यूट्रिशन का लेवल, तो आप एक शब्द जानते होंगे माल न्यूट्रिशन। माल न्यूट्रिशन को हिंदी में कहा जाता है कुपोषण। तो कहा जाता है भारत में कुपोषण के शिकार बहुत ज्यादा हैं बच्चे, और इसी कारण से बच्चे कई सारी बीमारियों से भी अफेक्टेड हो जाते हैं, ग्रसित हो जाते हैं। तो इन चीजों को ध्यान में रखते हुए आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा वाईएसआर संपूर्ण पोषण स्कीम और वाईएसआर संपूर्ण पोषण प्लस स्कीम को रखा गया है। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें समझ में आ गई होंगी। तो सवाल उठता है कि वास्तव में इससे कितने लोगों को लाभ पहुंचेगा। तो अगली लाइन में आपको सामने दिखाई दे रहा होगा, लिखा हुआ है 30.16 लाख महिलाएं, कहा जाता है 30.16 लाख महिलाओं को इससे लाभ पहुंचेगा। निश्चित रूप से एक बहुत अच्छी योजना है। अगर हम भारत सरकार की बात करें तो भारत सरकार ने भी इस तरीके की एक योजना प्रारंभ की थी। आप में से कई सारे लोगों की जानकारी होगी। पहले क्या होता था, बच्चे का जन्म अधिकतर घर में ही करा दिया जाता था। घर में जो दाई होती थी या पुराने जो रीति रिवाज होते थे उनके तहत बच्चे का जन्म घर में ही होता था और घर में होने के कारण साफ सफाई नहीं होती थी, दवाएं नहीं होती थी, बहुत सारी चीजें नहीं होती थी। इस कारण से काफी ज्यादा समस्याएं भी उत्पन्न हो जाती थी। बच्चों की या मां की मृत्यु होना आम बात थी उस समय में। सरकार ने लोगों को जागरूक करने के लिए कहा कि अगर बच्चे का जन्म सरकारी अस्पताल में होता है तो निश्चित रूप से मां के खाते में एक सर्टेन अमाउंट, एक निश्चित अमाउंट डाला जाएगा। इसके अलावा जो हमारी आशा बहुएं हैं वो उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगी। आज भी आशा बहुएं बहुत अच्छा काम कर रही हैं। गर्भवती महिलाओं के घर में जाकर के उनका रूटीन चेकअप करना, उनका वेट कम तो नहीं हो रहा है, उन्हें किसी प्रकार की कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है, उन्हें डॉक्टर के पास तक ले जाना, उन पर दवाई उपलब्ध कराना, निश्चित रूप से ऐसी बहुत सारी चीजें उपलब्ध कराई जा रही हैं इसके अंतर्गत। तो आई होप आप लोगों को इस योजना के बारे में समझ में आ गया होगा किस राज्य में चालू की गई और इस योजना का मोटो क्या है और लगभग कितनी महिलाओं के द्वारा इसे टारगेट किया गया है या कितनी महिलाओं के को इसमें लाभ पहुंचेगा। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे 30,16,000 लगभग ऐसा टारगेट किया गया है। तो आई होप हम लोगों ने इस खबर को भी ध्यान से सुन लिया है। अगर आपने यहां तक की खबरें सुन ली हैं तो क्या हम आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ सकते हैं? अभी तक आपने जितने न्यूज पढ़ी हैं उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को पूछा जा सकता है।
पूछा जाए। चलिए, आप लोगों ने यस लिख दिया है, तो अब आप जल्दी से बता दीजिए कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 में नई शिक्षक नीति आई है, उस नई शिक्षा नीति में एक पर्व मनाया गया था, उस पर्व का नाम क्या है? नई शिक्षा नीति के अंतर्गत दो दिवस का एक कार्यक्रम था जिसे हम लोगों ने एक पर्व का नाम दिया था, उस पर्व का नाम क्या है? तो सबसे पहला आंसर कोमल का है, फिर मंजू का है, मनु, देवेंद्र, पूनम, संगीता, लगभग सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। आंसर है शिक्षक पर्व इज द राइट आंसर. तो जी हाँ, हम लोगों ने इसको प्रश्न के माध्यम से भी देखा था, तो बेसिकली शिक्षक पर्व इज द राइट आंसर. आप लोग बता सकते हैं क्या कि हम लोगों ने अभी एक न्यूज पढ़ी थी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के अंतर्गत हमने तीन स्थान के नाम लिए थे बिहार के अंतर्गत, उसमें से एक नाम आया था पटना। तो पटना में कौन सी इस सेगमेंट को खोला जाएगा, पटना में कौन से सेगमेंट को खोलने की बात चल रही है, उसका नाम क्या है? पटना में मत्स्य से संबंधित जिस सेगमेंट को खोलने वाले हैं, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। हमने उस समय भी कहा था जी नहीं, मैंने ई गोपाला मोबाइल ऐप की बात नहीं की, मैं बात कर रहा हूं लास्ट में जो पटना से संबंधित था। जी हाँ, बिल्कुल सही आंसर है श्वेता का, बिल्कुल सही आंसर बताया फिश ऑन व्हील्स। जी हाँ, बिल्कुल सही बताया, फिश ऑन व्हील्स ये पटना में ओपन किया जाएगा। क्लियर? यहां तक की चीजें आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। लगभग अब सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है। और अगर यहां तक की चीजें आप लोगों को बिल्कुल सही आ रही हैं तो अब आप ये बता दीजिए कि भारत में अंडर फाइव, भारत में अंडर फाइव मॉर्टेलिटी रेट कितना है? अंडर फाइव मॉर्टेलिटी रेट की बात कर रहे हैं। अंडर फाइव का मतलब पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों का मृत्यु दर कितनी है? 2019 का डेटा बताना है। 2019 में भारत में पांच वर्ष से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु दर कितनी है? देखते हैं कितने लोग इसका आंसर ठीक बता पाते हैं। 34 इज द राइट आंसर, बिल्कुल सही बात है। कहा जाता है प्रति 1000 बच्चों में 34 बच्चों की मृत्यु हो जाती है। ये डेटा अगर हम प्रीवियस डेटा की बात करेंगे, 29 वर्ष पूर्व जो हमने लिया था या हमारे देश से संबंधित था, 126 बच्चों की मृत्यु होती थी। निश्चित रूप से बच्चों की मृत्यु में बहुत तेजी से गिरावट आई है। लोगों का यह भी कहना है कि जनसंख्या विस्फोट का या जनसंख्या का जो बढ़ने का कारण है वो ये भी है, लेकिन निश्चित रूप से मेरे हिसाब से ये जनसंख्या बढ़ने का कोई कारण नहीं है। जनसंख्या बढ़ने का कारण लोगों में जागरूकता की कमी और लोगों में अपने भविष्य को लेकर के बेहतर सोच का ना होना ही है। आपको एक बात और बता दें, कई बार हमारे समाज में इस बात को ध्यान में नहीं रखा जाता है कि समाज की या परिवार की आर्थिक स्थिति किस प्रकार से रहेगी। इस प्रकार इस कारण से भी कई बार जनसंख्या में वृद्धि बहुत तेजी से हो जाती है। तो आई होप आप लोगों ने बिल्कुल सही बताया। शालू ने एक कदम आगे बढ़ते हुए बता दिया कि 1990 में 126 बच्चे की मृत्यु हो जाती थी और अब 34 बच्चों की मृत्यु होती है। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें समझ में आ गई। और बीच में मुझे इस बात को डाउट लग रहा था।
कि आप लोगों को प्रीवियस न्यूज याद है कि नहीं, इसीलिए हमने आपसे क्वेश्चन पूछा। और इसी कड़ी में आज के या अभी के अंतिम प्रश्न के रूप में मैं एक प्रश्न और पूछना चाहूंगा कि भारत में जो किसान रेल चलाई गई है, तो किसान रेल दक्षिण भारत की कौन सी किसान रेल है? दक्षिण भारत में कौन से नंबर की किसान रेल चलाई गई? हाल ही में जो नई किसान रेल चलाई गई है वो दक्षिण भारत के कौन से नंबर की किसान रेल है? देवेंद्र और देवेश, क्वेश्चन आपने ध्यान से नहीं सुना था। बेसिकली ये दक्षिण भारत की पहली किसान रेल है, भारत की दूसरी किसान रेल है, लेकिन दक्षिण भारत की पहली किसान रेल है। आई होप आप लोगों को चीजें क्लियर हो चुकी हैं, सारी चीज समझ में आ चुकी हैं और समझ में आ गई तो अब आपके सामने अगली खबर से संबंधित प्रश्न आने वाला है। तो प्रश्न क्या है, अब उसको देखिए। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है भारत की पहली एकीकृत एयर एम्बुलेंस सेवा का उद्घाटन किया गया, तो किस राज्य ने भारत की पहली एकीकृत एम्बुलेंस सेवा बनाई? India's first integrated air ambulance service is inaugurated by which state of India? Option देख लीजिए, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, बिहार और वेस्ट बंगाल। चार ऑप्शन है, देखते हैं कितने लोग इसका सही आंसर बता पाते हैं। कई लोगों का आंसर आंध्र प्रदेश आ रहा है, कई लोगों का आंसर कर्नाटक आ रहा है। इसका मतलब है आप लोगों को बिहार और पश्चिम बंगाल पर बिल्कुल भरोसा नहीं है। अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो आप में से जितने लोगों ने ऑप्शन बी टाइप किया है यानी आंध्र प्रदेश, मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि आपका ये आंसर सही नहीं है। सही आंसर है ऑप्शन ए कर्नाटक। परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, चीजें याद करते हुए आगे हमें चलना है। तो निश्चित रूप से option A Karnataka is the right answer. तो अब इससे संबंधित जो समाचार है, जो समसामयिकी न्यूज है वो क्या है, इसको ध्यान से देखिए। तो लिखा है India's first integrated air ambulance service. तो ये इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस सर्विस का इनॉग्रेशन, उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो आप देख पा रहे हैं ये उद्घाटन किया गया बेसिकली कर्नाटक के सीएम के द्वारा, जिनका नाम है बी एस येदियुरप्पा। और बी एस येदियुरप्पा की बात करेंगे तो इन्होंने बेंगलोर में इस पहली एम्बुलेंस सर्विस का उद्घाटन किया। अब निश्चित रूप से इससे फायदा क्या होगा, तो नीचे यह भी लिखा है कि जितने भी क्रिटिकल पेशेंट्स होते हैं, खासतौर से कोविड नाइनटीन के समय में, तो वो जितने भी क्रिटिकल पेशेंट्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए कि उन तक जल्दी से जल्दी चीजों को पहुंचाया जा सके या जल्दी से जल्दी उनको अस्पताल तक पहुंचाया जा सके, इसीलिए एयर एम्बुलेंस सर्विस। आपके सामने एक छोटा सा पिक्चर भी होगा जिसके माध्यम से आप चीजों को देख पा रहे हैं। निश्चित रूप से एयर एम्बुलेंस सर्विस में आप देख पा रहे होंगे कि किस प्रकार से एयर एम्बुलेंस पेशेंट्स को ले जाने का काम करती है। अब बात आती है कि इसको ले जाने के लिए कौन सा ऑर्गेनाइजेशन आगे आ गया है या किसकी जिम्मेदारी होगी, तो देख सकते हैं international critical air transfer team.
International critical air transfer team ये इस सुविधा को प्रदान करेगी लोगों के लिए। एक बात आपको और बता दें कि भारत में एक बहुत बड़ा शेयर आता है मेडिकल टूरिज्म से संबंधित। आप में से आई थिंक काफी लोगों को इस बात का पता होगा कि what is medical tourism. Medical tourism के बारे में कहा जाता है ऐसे लोग जो विदेशी होते हैं और भारत में इलाज कराने के लिए आते हैं। तो इलाज कराने के लिए आने का फायदा क्या है? कहा जाता है भारत में जो इलाज है, एक तो उसकी गुणवत्ता, उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, दूसरी बात उसकी कॉस्टिंग की बात करेंगे, उसके मूल्य की बात करेंगे तो वो अन्य की तुलना में काफी कम रुपए खर्च होते हैं या काफी कम करेंसी खर्च होती है। इस कारण से जो विदेश के लोग होते हैं वो निश्चित रूप से अपना बड़ा इलाज कराने के लिए भारत में आते हैं और इसीलिए भारत में मेडिकल टूरिज्म एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। इससे संबंधित जब महत्वपूर्ण मेडिकल टूरिज्म की बात चली है तो आपको एक घटना भी बता देते हैं। यह घटना हमारे देश की पूर्व विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से संबंधित है। घटने को ध्यान से देखिएगा। कहा जाता है कि एक बार पीओके, जिसको आप लोग पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर कहते हैं, वहां के किसी व्यक्ति को अपने पिता के इलाज के लिए भारत आना था। निश्चित रूप से वहां पर मेडिकल फैसिलिटी अच्छी नहीं है। अब चूंकि वो पाकिस्तान के कब्जे में है तो पाकिस्तान से वो अप्लाई कर रहा था और पाकिस्तान भारत में अपने लोगों को नहीं भेजना चाहता, इसीलिए पाकिस्तान खुद उसकी एप्लीकेशन को कभी भारत के पास भेजता ही नहीं था कि आप उसको अलाउ कर दें। भारत ने मेडिकल टूरिज्म के लिए कभी भी किसी भी देश के नागरिक को मना नहीं किया। आसानी से बहुत तेजी से इस प्रोसेस को कंटिन्यू करते हुए वो मेडिकल टूरिज्म प्रोवाइड करता है। तो भारत के पास वो एप्लीकेशन आती नहीं थी और पाकिस्तान सरकार उस व्यक्ति से लगातार ये कह रही थी कि हमने आपकी एप्लीकेशन को भारत सरकार के पास भेज दिया है और भारत सरकार उसको लगातार रिजेक्ट करती जा रही है। तो आपको पता होगा कि हमारी जो पूर्व विदेश मंत्री थी सुषमा स्वराज जी, वो Twitter पर भी काफी एक्टिव थी। उस व्यक्ति ने हिम्मत करते हुए Twitter पर उनसे परमिशन मांगी और कहा कि हमने आपके पास तीन बार अप्लाई किया और आपकी सरकार के द्वारा तीनों बार उसको रिजेक्ट कर दिया गया है। हमारी दरख्वास्त है कि हमारे पिता की हालत बहुत ज्यादा सीरियस है, कृपा करके हमें थोड़ा जल्दी अलाउ करें। अब निश्चित बात है कि जब विदेश मंत्री के पास सीधे ये खबर आ गई, विदेश मंत्री ने जांच कराई तो उन्होंने पहला लिखा कि भारत सरकार के पास ऐसी कोई भी एप्लीकेशन आपकी सरकार के द्वारा नहीं आई है। दूसरी बात उन्होंने कहा कि आपको एप्लीकेशन देने की आवश्यकता नहीं है, पीओके भारत का ही हिस्सा है, आप तो पहले से ही भारतीय हैं, तो आपको कोई एप्लीकेशन देने की आवश्यकता नहीं है, आप सीधे आ जाइए, आपका स्वागत है और अपने पिता का इलाज कराइए। निश्चित रूप से एक बहुत बड़ा एक साहसिक कदम था और उस व्यक्ति ने सहर्ष इस आवेदन को स्वीकार किया और उस व्यक्ति ने अपने पिता को ला करके अपने पिता की जान भी बचाई। तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं जहां पर हमारे देश के जो सरकार होती है वो भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वर्क करती है। निश्चित रूप से कहीं ना कहीं इस रणनीति में भारत पूर्ण रूप से सफल हुआ। अब निश्चित रूप से समय को ज्यादा न गवाते हुए हम लोग अगली प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या कहता है इसको ध्यान से देखिए। अगर क्वेश्चन की बात करेंगे तो आप लोगों के सामने एक नाम आया, परेश रावल जी। अगर हम परेश रावल की बात करेंगे तो आप लोग जानते हैं कि बहुत सारे अगर मूवीज़ की बात करेंगे जैसे हेरा फेरी, हेरा फेरी टू या ऐसी और बहुत सारी मूवीज़ हैं, बहुत सारे ऐसे चलचित्र हैं जिनमें इन्होंने अपने अभिनय का लोहा मनवाया है, अपनी अभूतपूर्व प्रतिभा का प्रदर्शन किया। निश्चित रूप से इतनी अच्छी परफॉर्मेंस, इतनी अच्छी एक्टिंग की है कि हम सभी लोगों में अगर कॉमेडी की बात करेंगे या विलेन की बात करेंगे तो निश्चित रूप से काफी अच्छे कलाकार माने जाते हैं। तो इसमें प्रश्न हमने केवल यही पूछा है कि यह किस क्षेत्र से संबंधित है। आपके सामने चार ऑप्शन है, पहला है साइंटिस्ट, दूसरा है राइटर, तीसरा है सिंगर और चौथा है एक्टर। चलिए, हाँ कोमल मैम बिल्कुल सही कहा कि भाई अब राजू का नाम तो आना ही था जब उन्होंने बताया है। बिल्कुल सही बताया आप लोगों ने कि जी आप लोग तो मूवी के नाम तक लिखने पे आ गए हैं, आप लोग निश्चित रूप से हमसे ज़्यादा बड़े फैन हैं उनके। अगर हम बात करेंगे तो वो अभिनेता हैं, अभिनय के द्वारा उन्होंने अपना लोहा मनवाया है। एक बात मैं और कहना चाहूँगा, आपने देखा होगा कई बार कई अभिनेता कंट्रोवर्सीज में कहा जाता है विवादों में ग्रसित रहते हैं, और जितना मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से देखा है कि परेश रावल जी कभी भी ऐसी कोई विवादित बात नहीं करते। अगर इनकी एक मूवी की बात करेंगे तो निश्चित रूप से मुझे भी एक मूवी याद आ रही है, ओ माई गॉड, आपने भी देखा होगा, उसमें अक्षय कुमार जी थे, परेश रावल जी थे, और निश्चित रूप से एक नया कॉन्सेप्ट लोगों को एक देखने का नया नजरिया देने का प्रयास किया था। तो इससे संबंधित न्यूज़ क्या है, और निश्चित रूप से न्यूज़ भी कोमल मैम ने सामने दे दी है, तो न्यूज़ जल्दी से देख लेते हैं। अब तो मुझे थोड़ा सा और तेज चलना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग न्यूज़ भी लीक कर देते हैं। अब तो न्यूज क्या है, बेसिकली कहा जाता है परेश रावल जी को नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा का चेयरपर्सन बनाया गया है। निश्चित रूप से नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की बात करेंगे तो कहा जाता है भारत में जितने भी एक्टर एक्ट्रेस हैं निश्चित रूप से इसी स्कूल से वो पढ़ करके निकलते हैं, और ऐसे महान स्कूल के या ऐसे इतने ग्रेट स्कूल के इनको चेयरपर्सन बनाया गया। अगर इनकी बात करेंगे तो इनको कई सारे पुरस्कार भी मिल चुके हैं, पुरस्कार नीचे लिखे हुए हैं। National film award for best supporting actor ये तो उन्नीस सौ चौरानवे में मिला था, और पद्मश्री भी मिल चुका है दो हज़ार चौदह में। तो निश्चित रूप से कॉन्ट्रोवर्सी से बचते हुए और अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाते हुए, और अगर हेरा फेरी की बात करेंगे तो निश्चित रूप से उनके डायलॉग्स तो हम लोगों को वैसे भी याद रहते हैं, ए राजू वाले। तो चलिए, आई होप आप लोगों ने यहाँ तक की चीज़ों को समझ लिया है। तो इसके बाद अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो अगले न्यूज़ को संभाल के रखेगा, तो क्वेश्चन क्या है, कहा जाता है भारतीय वायुसेना में 17 स्क्वाड्रन 17 गोल्डन एरो हाल ही में किस के से संबंधित है। तो बेसिकली है Indian air force 17 squadron golden arrow is recently in the news for, तो किसके लिए संबंधित है? तो थोड़ा सा फॉर्मेटिंग मिस्टेक आ रही है यहाँ पर, आप लोग इंग्लिश में देख लीजिए। पहला है न्यू मिसाइल, नई मिसाइल के लिए, दूसरा है राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट, तीसरा है नाइट विजन कैमरा, और चौथा है हाई एक्यूरेसी यानी उच्च सटीकता। आपके सामने चार ऑप्शन है। मैंने कोशिश की थी कि आप लोग कंफ्यूज होंगे, लेकिन हमने देखा आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हुआ, सभी ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। Option B is the right answer. जी हाँ, आप में से जितने लोग राफेल फाइटर प्लेन की बात कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर दिया। तो निश्चित रूप से जो न्यूज भी है वो भी राफेल फाइटर प्लेन से ही संबंधित होगी। राफेल फाइटर प्लेन से संबंधित न्यूज अब आपके सामने आने वाली है। बेसिकली न्यूज क्या है, कहा जाता है इसको राफेल फाइटर प्लेन को भारत की वायुसेना में, भारत की एयरफोर्स में मर्ज कर दिया गया है। निश्चित रूप से अब अगर भारत में वायुसेना के द्वारा कोई भी रणनीतिक ड्रिल या कोई भी रणनीतिक योजना बनाई जाती है तो उसका हिस्सा अब मुख्य रूप से राफेल को बनाया जा सकता है। ये एक प्रोटोकॉल होता है कि जब तक किसी भी स्क्वाड्रन में, जब तक किसी भी डिफेंस आर्मी या नेवी में किसी भी नई चीज को इंडक्ट नहीं कराया जाता तब तक उसका उपयोग आप लोग युद्ध के क्षेत्र में, सुरक्षा के क्षेत्र में नहीं कर सकते। तो इसको इंडक्ट करा दिया गया है और किसमें कराया गया है तो ये याद रखना 17 स्क्वाड्रन गोल्डन एरोस, याद रखिएगा 17 स्क्वाड्रन गोल्डन एरोस के द्वारा इसको लग, शामिल कर दिया गया है इसके अंतर्गत। अब इसमें एक बात और आती है कि इसमें कौन-कौन सी मिसाइल है। मिसाइल को नीचे देख लीजिए, इसमें दो तरीके की मिसाइल लगाई गई है। पहली तो लगाई गई है air to air. Air to air का मतलब है कि हवा में उड़ता हुआ राफेल किसी भी दूसरे उड़ते हुए जहाज को वो हिट कर सकता है, एयर टू एयर। दूसरी का है air to ground cruise missile. Air to ground cruise missile का मतलब क्या है कि हवा से जमीन पर भी वो मार कर सकता है। निश्चित रूप से दोनों ही मिसाइल, मिसाइल अपने आप में अतुलनीय है। और क्रूज का मतलब क्या होता है, ऐसी मिसाइल जिनको डायरेक्शन भी दी जा सकती है या मिसाइल के लॉन्च होने के बाद उनको टारगेट के हिसाब से मोड़ा भी जा सकता है या टारगेट को लॉक करके उनको चलाया जा सकता है, ताकि टारगेट जैसे जैसे मूव करे वैसे वैसे वो मिसाइल भी अपने पाथ को अचीव करती रहें। तो आपको डिफेंस से संबंधित या मिसाइल से संबंधित भी एक करंट, अ, static gk की सीरीज को लेकर के आने का प्लान है। निश्चित रूप से बहुत जल्द आपके सामने एक डिफेंस से संबंधित static gk की सीरीज को भी लेकर के आने वाले हैं। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई। इसके सामने अगर किलोमीटर्स की बात करेंगे तो क्रूज मिसाइल 300 किलोमीटर तक हिट कर सकती है और अगर एयर टू एयर की बात करेंगे तो आप देख सकते हैं 120 से लेकर के 250 किलोमीटर तक की इस, अ, मिसाइल के द्वारा रेंज को हिट किया जा सकता है। तो आई होप आप लोगों को यहां तक चीजें बिल्कुल समझ में आ गया होगा। जी हाँ, बिल्कुल सही अर्चना में बिल्कुल सही बताया। अंबाला में एक प्लेन को लगा दिया गया है, एयर राफेल विमान को लगा दिया गया है। और एक बात बता दें, अभी भी हमारी फ्लीट कंप्लीट नहीं हुई है, आने वाले समय में और भी कई सारे राफेल विमान भारत में आएंगे। और निश्चित रूप से भारत में जिस प्रकार से वायुसेना या पुराने विमान की जो समय पूरा हो चुका था और उस कारण से वायुसेना हमारी भारत की कमजोर हो रही थी, निश्चित रूप से उसके लिए एक बहुत बड़ा कदम है। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई हैं। तो अब अगली खबर से संबंधित क्वेश्चन क्या हो सकता है, उस क्वेश्चन को अब आपके सामने ला रहे हैं। देवी जी, प्रयास ऐसा ही है कि इसको लाया जाए, लेकिन जब आ जाएंगे हम तभी उसको कह पाएंगे। क्वेश्चन है basically name of the chief of DRDO. निश्चित रूप से अगर जल्द जरा सभी स्लाइड एक सेकंड के लिए भी आगे बढ़ जाए तो आप लोग क्वेश्चन को इतनी स्पीड में पढ़ लेते हैं कि मेरे उस क्वेश्चन के लाने से पहले, जैसा कि मैं संगीता मैम को देख पा रहा हूं, सभी लोग आंसर देते, देते जा रहे हैं। क्वेश्चन है बेसिकली कि डीआरडीओ के चीफ कौन है। चार ऑप्शन है आपके सामने, वाई एस रेड्डी, दूसरा है जी एस रेड्डी रेड्डी, तीसरा है गोपी गोपालन और चौथा है आर राघवन। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं और जैसे कि मैं देख पा रहा हूं आप सभी लोग आंसर बिल्कुल सही दे रहे हैं, ऑप्शन बी यानी G S Reddy is the right answer. तो मेरी स्क्रीन पर कुछ लोगों ने ऑप्शन ए या ऑप्शन सी भी टाइप किया है, इसलिए मैं तो अपनी तरफ से पूरे सेशन के लिए लाइक नहीं कहने वाला हूं, लेकिन निश्चित रूप से जितने लोगों ने जी एस रेड्डी यानी ऑप्शन बी कहा है तो मैं कहना चाहूंगा G S Reddy option B is the right answer. Clear? यहां तक की चीजें समझ में आ गया होगा। अब सवाल उठता है कि ये डीआरडीओ हाल ही में न्यूज में क्यों आया, तो इससे संबंधित जो न्यूज है वो आपके सामने आने वाली है। निश्चित रूप से इससे संबंधित जो न्यूज है वो आपके सामने आपको दिखाई दे रही होगी, P seven heavy drop system. P seven heavy drop system का मतलब क्या है? तो बेसिकली ड्रॉप सिस्टम आपको दिखाई दे रहा होगा इस न्यूज में। आपको एक जो चित्र दिखाई दे रहा है उसमें साइड में आपको दिखाई दे रहा होगा पांच पैराशूट लगे हुए हैं और उससे चीजों को उतारा जा रहा है। तो हैवी ड्रॉप सिस्टम का मतलब ज्यादा से ज्यादा भारी चीजों को उतारा जा सकता है। तो ज्यादा से ज्यादा भारी चीजों में कितना भारी, तो कहा जाता है सात टन। आप देख पा रहे होंगे नीचे हाईलाइट भी किया है सेकंड पॉइंट में, सेवन टन, सात टन वजन तक को इससे उतारा जा सकता है। निश्चित रूप से इसका मतलब है कहीं पर भी हमें कोई आर्टिलरी सप्लाई करनी है, कहीं पर भी हमें रसद पहुंचाना है या कहीं पर भी ऐसी कोई विशेष चीज पहुंचानी है, तो निश्चित रूप से इन सारी चीजों को पहुंचाने के लिए काम किया जा सकता है। आप में से कोई बता सकते हैं कि हमारे जो सैनिक हैं वो पैराशूट से कूदते हैं, उनको ये जो जंपिंग है, तो पैराशूट से कूदने का जो प्रशिक्षण केंद्र है वो भारत में कहाँ स्थित है? देखते हैं कितने लोग बता सकते हैं कि पैराशूट से कूदने वाले प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है। बताइए बताइए। मैंने क्वेश्चन पूछा है कि पैराशूट से जो लोग कूदते हैं तो निश्चित रूप से इसका प्रशिक्षण केंद्र भारत में कहां स्थित है? नहीं आता किसी को? चलिए कोई बात नहीं, बता देते हैं। आगरा में इसका प्रशिक्षण केंद्र स्थित है। याद रखिएगा पैराशूट का जो प्रशिक्षण केंद्र है वो भारत में कहां स्थित है, तो आगरा में स्थित है। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें समझ में आ गई होंगी। इस सिस्टम का यहां नाम याद रखना है P seven heavy drop system. Question यह पूछा जा सकता है कि डीआरडीओ के द्वारा चीजों को ड्रॉप करने के लिए हाल ही में कौन सा सिस्टम बनाया गया, तो सिस्टम का नाम है P seven heavy drop system. I hope आपको यहां तक की चीजें समझ में आ गई होंगी। फिर इसके बाद बताया जाता है कि ये किससे ड्रॉप कराई जाएंगे, तो देख लीजिए लिखा है I L seventy six aircraft के द्वारा इन चीजों को ड्रॉप कराया जाएगा। और कहा जाता है ये डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया, तो डीआरडीओ की अगर हम बात करेंगे तो डीआरडीओ का हेड आपके सामने लिखा हुआ है जी एस रेड्डी, जिसका आंसर ऑलरेडी आप पहले बता चुके थे। तो आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें पूरी क्लियर हो गई होंगी, चीजें समझ में आ गई होंगी। क्या आप लोगों को चीजें क्लियर है?
चीजें समझ में आ गई है ना? आगे बढ़ा जाए, आगे बढ़ते हैं। अब अगले खबर से संबंधित क्वेश्चन क्या है, प्रश्न क्या है, ये आपके सामने अब आने वाला है। लेकिन एक बात मैं फिर से आपसे कहूंगा कि स्ट्रेटजी को हमने थोड़ा चेंज इसलिए किया था ताकि आप लोगों को केवल सही आंसर नहीं, थोड़ा सा दिमाग भी लगाना पड़े। अगर आपने चीजों को पढ़ा है, ये चीजों को गेस करने का, चीजों को समझने का अगर अंदाज भी लगा रहे हो तो अंदाज लगाने का नजरिया आपका ठीक होता जाएगा। तो जरूरी नहीं कि आप हर क्वेश्चन को पढ़ा हुआ ही करें, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि कोई क्वेश्चन ऐसा आ जाए जिसका आपको अंदाज ना हो या हल्का सा आइडिया हो, तो किस प्रकार से अप्रोच को आप डेवलप कर सकते हैं। तो उसके लिए भी एक ट्रेनिंग थी, इसीलिए हमने प्रश्न को, क्वेश्चंस को आगे किया और न्यूज को उसके बाद में किया। आई होप आप लोगों को इस अप्रोच से भी फायदा मिल रहा होगा। और अगर आपको इस अप्रोच से फायदा मिल रहा है तो मैं आपसे फिर से यही कहूंगा कि उस फायदा को हम तक भी पहुंचाएं, तो निश्चित रूप से अपना सहयोग हम तक पहुंचाएं, तो सेशन को लाइक कर दें ताकि हमें भी ये पता चल सके कि आप लोगों को इस अप्रोच से भी फायदा हो रहा है। तो आप में से कई लोगों के आंसर गलत हो रहे हैं, निश्चित रूप से हो सकता है कई लोगों को गुस्सा भी आ रहा हो कि पहले तो आंसर सारे सही हो जाते थे, अब आंसर गलत भी होने लगे। तो निश्चित रूप से अगर आंसर गलत हो रहे हैं तो अभी गलत हो जाएंगे, सही है, लेकिन आगे गलत होंगे या एग्जाम में गलत होंगे तो बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। तो जितनी गलती करनी है यहां पर कर लीजिए, सेशन आपके लिए है, क्लास आपके लिए है, ये परिवार हमारा ही है, तो हमें यहां पर गलती करने में कोई डर नहीं। हम यहां पर गलती करेंगे लेकिन सीखेंगे और एग्जाम में अच्छा करेंगे। और निश्चित रूप से मैं उम्मीद करता हूं कि कम से कम हम लोग अपने परिवार को बढ़ाने के लिए एक सदस्य को तो बढ़ा सकते हैं, किसी भी अपने एक फ्रेंड को, किसी भी एक रिलेटिव को जो एग्जाम की तैयारी कर रहा हो, निश्चित रूप से उसको इसमें ला करके अपने परिवार को एक बार में ही काफी अच्छी ग्रोथ दे सकते हैं। तो आप लोगों से बस एक ही टारगेट है कि कम से कम अपने एक फ्रेंड को साथ में लेकर के आए, उसके साथ चीजों को, quiz को सॉल्व करें, और इन quiz को फिर बाद में हम लोग दूसरे प्लेटफॉर्म पर भी लाने वाले हैं जिनसे आपको और भी ज्यादा फायदा होगा। इस सेगमेंट में कल हम लोगों ने कुछ और भी नई चीजें इनोवेट की हैं और आने वाले समय में वो भी आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचाई जाएंगी। तो आई होप आप लोगों को चीजें समझ में आ गई होंगी। तो इसके बाद अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसका नाम बदल दिया गया? आपको बस केवल यह बताना था कि कौन सा रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदल दिया गया। ऑप्शन देख लीजिए, हुबली, दूसरा है कोयम्बटूर, तीसरा है त्रिची और चौथा है बेसिकली कसरगोड। बताइए जल्दी से। और निश्चित रूप से मेरे बोलने से पहले ही मैं चीजें कुछ और समझा रहा था, लेकिन आप लोग आंसर देने में लगे हुए थे। तो option A Hubli is the right answer. जी हाँ, आप में से जितने लोगों ने भी हुबली आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर है। चलिए क्लियर है। अब हुबली का नाम बदल के क्या हो गया, निश्चित रूप से आप सभी लोगों ने सही आंसर दिया तो मेरी तरफ से ये लाइक बनता है। अब बात उठती है कि हुबली का नाम बदल के क्या हो गया, तो इससे संबंधित न्यूज अब आपके सामने आने वाली है। तो अब न्यूज क्या है इसको ध्यान से देख लीजिए। नाम लिखा है ऊपर देख लीजिए, लिखा है।
श्री सिद्धरोधा स्वामी जी रेलवे स्टेशन। तो हुबली का नाम बदल करके स्टेशन का नाम कर दिया गया है श्री सिद्धरोधा स्वामी जी रेलवे स्टेशन। और कहा जाता है कि हुबली भी जो नाम था वो भी 2015 में बदला गया। इसका पहले नाम जो था वो हुबली था। आप लोग देख सकते हैं H U B L I से पहले था H U B L I, इससे 2015 में बदला और नाम हो गया हुबली। इसका नाम आप देख सकते हैं H U double B A double L I. ये कब हुआ था? 2015 में। तो हुबली से हुबली हो गया 2015 में और उसका नाम बदल करके अब तो श्री सिद्धरोधा स्वामी जी रेलवे स्टेशन कर दिया गया। निश्चित रूप से ये एक स्पिरिचुअल, ये एक संत थे, उनके नाम पर इसको किया गया। अब सवाल उठता है ये जो हुबली है ये बेसिकली किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? तो रेलवे जोन का नाम ध्यान रखिएगा, south west railway zone. South west का मतलब है दक्षिण पश्चिमी रेलवे जोन से ये संबंधित है। तो आई होप आप लोगों को ये याद रखिएगा, दक्षिणी पश्चिमी रेलवे स्टेशन से ये रेलवे जोन संबंधित है। जया जितना बताया है पहले उसको ध्यान रखिए। बिल्कुल आप अगर रेलवे स्टेशन की बात कर रहे हैं तो वो सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका नाम याद रखिएगा। एक तो रेलवे स्टेशन का नाम और दूसरी बात ये किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है, तो रेलवे जोन की बात करेंगे साउथ वेस्ट रेलवे जोन के अंतर्गत ये आता है। तो आई होप आप लोगों को यहाँ तक की चीज़ें समझ में आ गई हैं, और अगर चीज़ें समझ में आ गई हैं तो हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न से संबंधित चीज़ों को अब लाया जा रहा है। अगला क्वेश्चन क्या है इसको भी ध्यान से देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है बेसिकली फाइव स्टार गांव। निश्चित रूप से गांव में फाइव स्टार लग जाए तो काफी अच्छा लगता है। क्या करते हैं गांव में, होटल खोलना है, क्या करना है? पहले तो इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। कहा जाता है five star villages scheme is related to the which department. Five star गांव योजना किस विभाग से संबंधित है? देखते हैं, ये तो लगता है काफी अच्छा होने वाला है। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जिसको डाक विभाग कहा गया, सैनिटेशन डिपार्टमेंट स्वच्छता विभाग, ये लग रहा है हो सकता है। तीसरा क्या है डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकिंग वाटर पेयजल पूर्ति विभाग, और चौथा है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। ये जल शक्ति था, जेल प्रशासन नहीं था। निश्चित रूप से कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम हुई है, तो जल शक्ति मंत्रालय से संबंधित। चलिए देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। कई लोगों ने ऑप्शन बी बताया सैनिटेशन, और कई लोगों ने ऑप्शन ए बताया। ऑप्शन सी किसी को नहीं लग रहा है। ऑप्शन सी भी तो लगना चाहिए भाई, ऑप्शन सी गंदा थोड़ी ना, पेयजल पूर्ति। निश्चित रूप से गांव में ड्रिंकिंग वाटर की काफी प्रॉब्लम्स रहती हैं। अच्छा, अर्च, अर्चना मैम का कहना है या तो ऑप्शन बी होगा या ऑप्शन डी होगा। अच्छा, सुमन मैम का कहना है वो कंफ्यूज हैं। निश्चित रूप से कंफ्यूज रहना भी जरूरी है।
लेकिन कुछ लोगों ने आंसर सही भी दिया। चलिए सस्पेंस को ज्यादा ना बढ़ाते हुए सीधे आंसर की तरफ चलते हैं। आंसर है option A is the right answer, department of post. तो option A is the right answer. जी हाँ कोमल मैम, आप बिल्कुल शुरू से ही सही थी और कई लोग काफी श्योर भी थे। सुमन मैम तो बिल्कुल श्योर थी, कोमल बिल्कुल श्योर थी, बिल्कुल सही बात है। चलिए अब यहाँ पर शालू का कहना है गांव में पानी की दिक्कत नहीं होती। निश्चित रूप से शालू मैम, मैं एक बात कहना चाहूंगा, या तो आपका गांव बहुत अच्छा है या निश्चित रूप से आपने अभी गांव की परेशानियों को समझा नहीं है। गांव की परेशानियां अपने आप में अभूतपूर्व होती हैं। हम लोग तो यहाँ पर आधे घंटे लाइट ना आने पर परेशान होते हैं, उनको लाइट से तो दिक्कत ही नहीं है। हमारे यहाँ तो नेट नहीं आता तो हम परेशान हो जाते हैं, उनको नेट से भी दिक्कत नहीं है। उनकी दिक्कत तो एक बार कभी गाँव में जाइए, मैं ये नहीं कहता हूँ जहाँ पर आपके पास सारी सुविधाएं हैं, कुछ ऐसे गांव भी हैं जहाँ पर सुविधाएं नहीं हैं, वहाँ पर एक बार जाकर के उनकी चीज़ों को एनालाइज करके देखिए। कहा जाता है जब पक्के मकान होते हैं तो बरसात बहुत अच्छी लगती है। निश्चित रूप से जो कच्चे मकान होते हैं उनका बरसात में क्या हाल होता है और उन्हें कितनी परेशानी और कितनी चिंता होती है, इसको भी एक बार देखेंगे तो हमें समझ में आएगा कि बरसात सबके लिए खुशी नहीं लाती, कुछ लोगों के लिए डर भी लाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इससे संबंधित न्यूज़ क्या है? कहा जाता है फाइव स्टार विलेजेस, जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है, जो डाक विभाग है, उसने एक प्रोजेक्ट बनाया है कि गांव-गांव तक डाक सेवा को पहुंचाया जाए, लोगों के पास तक उन चीजों को पहुंचाया जाए, तो उसके लिए इस योजना को प्रारंभ किया गया। और ये योजना क्या है? बेसिकली जो पब्लिक के बीच में जो जागरूकता है पोस्टल सर्विसेज को लेकर के और उनके प्रोडक्ट को लेकर के, आप जानते होंगे अब तो बैंक भी बन गए हैं, डाकघर को बैंक के रूप में बना दिया गया, वहां पर बचत खाता खोल सकते हैं, अब तो उनके एटीएम भी आते हैं और सारी चीजें आती हैं। आज भी अगर हम बात करें कि किस बैंक का नेटवर्क सबसे बड़ा है तो बैंक का नाम तो आपके सामने आ जाएगा, लेकिन अगर मैं बात करूं कि गांव-गांव तक किसकी पहुंच है तो आज भी डाकघर ही ऐसे साधन है जिसमें लोगों के या गांव के लोगों की पहुंच है। तो डाकघर हर जगह है, तो उन तक बैंकिंग सेवा को पहुंचाना या डाकघर से संबंधित जितने भी प्रोडक्ट हैं उनको पहुंचाने के लिए इस प्रोजेक्ट को किया गया। उन्होंने टारगेट भी रखा, उन्होंने कहा कि हर जिले से 50 गांव को टारगेट किया जाएगा, हर जिले से 50 गांव को टारगेट किया जाएगा, उन तक चीजों को पहुंचाया जाएगा। और अगर इस प्रोजेक्ट को सफल किया जाता है, इस स्कीम को सफलतापूर्वक किया जाता है, तो निश्चित रूप से आने वाले समय में इसको अदर विलेजेस के लिए, अन्य गांव के लिए भी टारगेट किया जाएगा। क्लियर? आई होप आप लोगों को इस न्यूज के बारे में भी समझ में आ गया होगा। तो फाइव स्टार विलेजेस की जब भी बात होगी तो बेसिकली ये डाक विभाग से संबंधित है, सैनिटेशन, ड्रिंकिंग, होटल मैनेजमेंट, ऐसा कोई भी विभाग से संबंधित नहीं है। तो कंफ्यूज नहीं होना, चीजों को समझते हुए आगे बढ़ना है। आई होप आप चीजों को समझ भी रहे होंगे, चीजों को याद भी कर रहे होंगे। और अगर आपको चीजें अच्छी लग रही हैं तो आपका एक सहयोग जो हमारे लिए बहुत फ्रूटफुल होता है, आपका लाइक। तो अगर आपको चीजें अच्छी लग रही है तो चीजों को लाइक कर दीजिए। और हम लोग बढ़ते हैं इसके साथ जल्दी से अगली न्यूज की तरफ। और अगली न्यूज से संबंधित क्वेश्चन क्या है देख लीजिए। कहा जाता है India's ranking in global economic freedom index, Bharat में रुपए को खर्च करने की आजादी कितनी है, लोग कितना फ्रीक्वेंटली, कितना फ्री माइंड होकर के रुपए को खर्च करते हैं। तो इकोनॉमी कितना फ्री माइंड होकर के चलती है, उसमें भारत की रैंकिंग क्या है। और भारत की रैंकिंग में चार ऑप्शन दिए गए हैं, seventy ninth rank, one twentieth rank, ninety ninth rank और फिफ्थ रैंक। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। यहां पर लोगों के आंसर कई सारे अलग-अलग आ रहे हैं। यहां पर आपके लिए एक थोड़ा सा ट्विस्ट भी रखा हुआ है, जानबूझ करके इस ट्विस्ट को रखा था। ऐसा भी हो सकता है कि इन चारों में से कोई भी ऑप्शन ना हो, अगर आपको लगता है इसके अलावा कोई ऑप्शन है तो देखते हैं कितने लोग आंसर बता पाते हैं। मैं कह रहा हूं ये चारों ऑप्शन ही नहीं है। अब बताइए कौन सी रैंक है। जी हाँ, बिल्कुल सही बताया। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्विस्ट के लिए डाला गया था कि आप केवल ऑप्शन को देखकर ही टिक कर रहे हैं, लेकिन यहां पर सही आंसर है 105। तो अब हम न्यूज की तरफ आगे बढ़ते हैं। न्यूज क्या है इसको देखते हैं। यहां पर एक भी ऑप्शन सही नहीं था। न्यूज की तरफ बढ़ते हैं तो अब अगली न्यूज आपके सामने आने वाली है। तो ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम में जो आपको पहली लाइन दिखाई दे रही है कि इंडिया की रैंक है 105। आप देख सकते हैं इंडिया की रैंक कितनी है 105। और अगर बात करेंगे कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया तो हम लिख सकते हैं 105 रैंक आई है ओवर 162 कंट्रीज। तो एक सौ बासठ देशों में भारत की रैंकिंग 105 आई है। क्या कहना चाहेंगे आप, वास्तव में रैंकिंग अच्छी है? निश्चित रूप से रैंकिंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। और अगर पिछली बार की तुलना करेंगे तो पिछली बार ये रैंक थी 79, तो 79 से लेकर के 105 आई है। तो निश्चित रूप से इकोनॉमी को लेकर के भारत का पर्सपेक्टिव आपको भी ये पता होगा कि हाल ही में भारत की आर्थिक स्थिति में काफी ज्यादा बदलाव देखे गए, तो उसका बदलाव यहां पर फ्रीडम इंडेक्स में भी आया। तो पिछली बार जो रैंकिंग आई थी वो 79 थी, लेकिन इस बार की जो रैंकिंग है वो 105 है। तो इस बार की रैंकिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। और भारत कितने स्थान पीछे पिछड़ गया है इसको भी ध्यान से देख लीजिए। बता सकते हैं क्या कि कितने स्थान पिछड़ गया है? श्वेता का कहना है आवाज क्लियर नहीं आ रही। आई होप आप लोग एक बार नेट कनेक्ट कर लीजिए, देख लीजिए फिर से। आवाज मेरे हिसाब से यहां तक सारी चीजें क्लियर हो पा रही हैं। बताइए भाई कितना स्थान पिछड़ गया है? ट्वेंटी सिक्स, बिल्कुल सही बताया मीनाक्षी ने, बिल्कुल सही आंसर बताया। ट्वेंटी सिक्स रैंक पिछड़ गया है, पिछली बार 79 थी अब 105 हो गई, तो निश्चित रूप से 26 स्थान पीछे हो गया है। और इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि ये इंडेक्स कैसे निकाला जाता है, तो आपके सामने है the ability of individual to make their own economic decision in a country. किसी भी देश के जितने भी आर्थिक निर्णय है उनको स्वयं से लेने की क्षमता और कितनी स्वतंत्रता पूर्वक उनको लिया जा सकता है, इसको लेकर के इस इंडेक्स को बनाया जाता है। तो याद रखिएगा 2020 में इसकी रैंकिंग कितनी है, तो रैंकिंग है 105। पिछले साल कितनी थी 79। कितने का डाउनफॉल हुआ, कितना हम पिछड़ गए, तो 26 प्लेस हम पीछे हो गए। आई होप यहां तक की चीजें याद रहेंगी। और हम किस रैंकिंग की बात कर रहे हैं, तो global economic freedom index 2020। I hope आप लोगों को यहां तक की चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस सेशन में जल्दी से हम लोग बढ़ते हैं और आज के लिए अंतिम प्रश्न की तरफ और अंतिम न्यूज की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तो आप लोग परेशान नहीं होना, इसको भी जल्दी से देख लीजिए। कहा जाता है India largest piggery mission is related to which state. Bharat में सबसे बड़ा सुअर पालन मिशन किस राज्य से संबंधित है? चार ऑप्शन है असम, मणिपुर, मेघालय और मिजोरम। बताइए भाई किससे संबंधित है, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर बता पाते हैं। ये हमारे सामने एक हमारे नए साथी भी जुड़े हैं, प्यार का पौधा, उन्होंने आंसर दिया है मणिपुर। कई लोगों ने मेघालय आंसर दिया है, मणिपुर, मेघालय, असम भी आंसर आ रहा है। लेकिन इस सेशन को लेट ना करते हुए मैं बता सक बता ही देता हूं जल्दी से इसका सही आंसर, और इसका सही आंसर आपके सामने न्यूज के रूप में सामने आ रहा है, देख लीजिए, Meghalaya is the right answer. Meghalaya आप देख पा रहे होंगे बेसिकली ऑप्शन सी था। तो कहा जाता है भारत का सबसे बड़ा अगर सुअर पालन मिशन की बात की जाए तो इसे मेघालय के द्वारा जारी किया गया। इसका प्रोजेक्ट क्या है या ऑब्जेक्टिव क्या है, तो बेसिकली आत्मनिर्भर भारत कहा जाता है। वहां पर पॉर्क जो सुअर का मांस होता है उसका इंपोर्ट बहुत ज्यादा होता है, बहुत ज्यादा वहां पर कंज्यूम किया जाता है, तो बाहर से मंगवाना पड़ता है। तो इन्होंने कहा कि क्यों ना इस प्रोजेक्ट को ला करके हम जितना भी पॉर्क कंज्यूम करते हो उसे यहीं पर हम प्रोड्यूस करना चालू कर दें, ताकि जो इंपोर्ट हो रहा है वो इंपोर्ट को रोका जा सके। तो निश्चित रूप से आत्मनिर्भरता की तरफ ये मेघालय नाम का जो राज्य है वो बहुत आगे बढ़ रहा है। और निश्चित रूप से इसके साथ आज का हमारा जो current affairs का सेशन है, आई होप आप लोगों को यहां तक की चीजें इंटरेस्टिंग लगी होंगी, चीजें समझ में आई होंगी। मैं आपसे जैसा कह रहा हूं, बस एक बात कि अगर आपको सेशन अच्छा लगता है और आपको लगता है कि इससे वास्तव में आपको लाभ होता है तो अपने एक साथी को लाइए, परिवार को बढ़ाने में हमारा भी थोड़ा सहयोग कीजिए। अगर सेशन अच्छा लगता है तो आप लाइक करके हमें ये बताते रहिए कि इस सेशन को कंटिन्यू रखने में हमारा सहयोग करें। तो निश्चित रूप से अगर आपके लाइक्स मिलते हैं तो हमें भी लगता है सेशन को कंटिन्यू रखना चाहिए, चीजें और तेजी से आप तक पहुंचानी चाहिए। और जैसा कि कल की हम बात करेंगे तो कल हमारी जो क्लास होगी टेन टू इलेवन में, जिसमें हम लोग किसी न किसी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को static gk से संबंधित एक इंटरेस्टिंग टॉपिक को लेकर के आएंगे और निश्चित रूप से पूरे मनोरंजन के साथ उसको भी याद करने के लिए प्रयास करेंगे। जैसा कि सीरीज का नाम है भुला ना पाओगे, तो प्रयास यही रहता है भुला ना पाओगे, लेकिन याद रखिएगा मनुष्य का एक स्वभाव है, भूलना उसकी प्रवृत्ति है, नेचर है फॉरगेटिंग। तो अगर नेचर है तो आपको रिवीजन भी करना पड़ेगा। हम एक बार चीजों को बता सकते हैं, दो बार बता सकते हैं, लेकिन बार बार उसी चीज को बता देंगे तो नई चीज कब सीखेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि पुरानी चीजों को आप लोग रिवाइज कर रहे होंगे, चीजों को याद करते चल रहे होंगे। और इसी के साथ आपके उज्जवल भविष्य को ध्यान में रखते हुए, आपके स्वास्थ्य की कामना करते हुए आप अपनी बात को मैं यहीं समाप्त करता हूं। मिलते हैं हम लोग नए सेशन में। धन्यवाद।